राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में केंद्रीय विद्यालय के एक शौचालय में गैंगरेप की घटना ने कई तरह के सवाल खड़े कर दिए हैं। टॉयलेट में दो सीनियर छात्रों ने 11 साल की एक छात्रा के साथ कथित तौर पर सामूहिक दुष्कर्म किया। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक गुरुवार को बताया गया कि इस संबंध में मामला दर्ज किया गया है। वहीं केंद्रीय विद्यालय संगठन के क्षेत्रीय कार्यालय ने भी जांच के आदेश दिए हैं। ये कथित घटना जुलाई की है और पीड़िता ने मंगलवार को दिल्ली महिला आयोग द्वारा मामले को उठाए जाने के बाद पुलिस से संपर्क किया है। आपको बताएं, इस घटना को गंभीर मामला बताते हुए DCW ने दिल्ली पुलिस और स्कूल के प्रधानाचार्य को नोटिस जारी किया है। आपको बताएं, स्कूल के अधिकारियों को यह भी बताने के लिए कहा गया है कि उनकी ओर से पुलिस को घटना की सूचना क्यों नहीं दी गई। उधर केंद्रीय विद्यालय संगठन के अधिकारियों ने कहा है कि घटना की सूचना पीड़िता या उसके माता पिता ने स्कूल के प्रिंसिपल को नहीं दी थी और पुलिस जांच के बाद ही ये मामला सामने आया है। वहीं स्वाति मालीवाल ने कहा कि हमें दिल्ली के एक स्कूल के अंदर 11 साल की छात्रा के साथ सामूहिक बलात्कार के एक बेहद गंभीर मामले के बारे में जानकारी मिली। लड़की ने आरोप लगाया है कि उसके स्कूल के शिक्षक ने मामले को दबाने की कोशिश की। ये बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है कि राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली के स्कूलों में भी बच्चे सुरक्षित नहीं हैं। उन्होंने इस मामले में कड़ी कार्रवाई की मांग की है। ऐसी ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Punjab Kesari.